नमस्कार अइसे में मौझूद हैं करनाल के नैशनल हाइवे वांड पर हम आपको बता दें विवान के ओपसिट साइट एक बड़ा हाथसा या पर रहा हम आपको बता दें कि तैज रफ्तार में बस जो है वो आ रही थी जिसके चलते बस ने जो है अपनी तेज रफ्तार चलत कितनी जोड़दार टकर यह रही होगी बाइक का नंबर में आपको बता दूँ एच आर जिरो फाइव यू थी फाइव डबल सेवन हमारी अपील यही रहेगी आप लोगों से वीडियो को शेर जरूर कीज़ेगा हाला कि लोग यहाँ पर मारे सथ मौजूद हैं जो की मौके पर इसमें मौजूद थे उनसे एक बर ही हम जानना चाहेंगे सर क्या कुछ है पताना चाहेंगे कैसे यह एक्सिदेंट हुआ और कितनी तेज स्वीड आपके अंताजे में थी बस जो है वो करनाल सारी थी इसका वाई है मैं बता रहे हैं इतनी लांड़ा लावारें गरोज जो लोग बाइक पर थे वो इसमें उनकी हालत कैसी है रहा है यह को गाड़ी में पेज़ए जो सर्पे सोट लगी हुई से ना उसको गाड़ी में डाल किसी दुका इसमें बेच दिया समोग और एक को यहां लगी थी चोट और एको सिरमे थी दोनों गंबीर थे मदलों कारवाई के ओजी बस बंदत है जिन्दा कारवाई तो यह मान देनी है कहीं बार पहलों है क्योंकि आमूमन देखा जाता है बस की स्पीज की बात करें वह अपने आप में बहुत ही जादा तेज होती है काई बार हम लोग भी आपको खबर दिखा चुके किस तरीके से बस की स्पीड के चलते कई लोग अपनी जान कवा बैटे हैं कई लोग चोटिल हुए है वही आज के हम आपको इलाइफ तस्वीर है करनाल के विवान के ओपजिट साइट से दिखा रहे हैं जहां पर एक बस ड्राइवर द्वारा जो है दो बाइक सवारों को कुछ अपने आप मे पर बैठे हुए मैंने उनकी एक वीडियो जो है रिकोर्ड की है वो उसमें जो बताया जा रहा है वो बता रहे हैं साफ-साफ के जो गलती है वो बस वाले किया सीधी उसने सीधा जो जब बाइक स्वार सामने से आ रहे तो उसने सीधे बाइक वाले का ठोका है और हम भी रहे दूसरे का भी पता नहीं है क्योंकि हमने अभी देखा नहीं है उनको अपने आप में बहुत ही स्पीड होती है जिसके चलते वे आसपास के लोगों को जो है नहीं देखते हैं आप देख सकते हैं बसने पहले जो है केंटर को टक कर मारी और उसके बाद सामने से जो बाइक पर दो लोग आas थे उनको टकर मारी और किस तरीके सुन से एक की हालक गंबीर बताई जारी जिसके सर पर चोट लगी है और दूसरे के भी हालक की टांगों पर चोट लगे हमारी आप लोगों से अपील ही रहेगी वीडियो को शेर इसली भी जरूर कीज़े को कई ना कई बाइक सवार भी जो है रॉंग साइट से आ रहे थे वो भी शायद लोगों से अपील ही रहेगी कि अगर आप लोग भी कही जाते हैं रॉंग साइट से ना ट्रैवल करें अपनी जो भी आपकी एक एक एकुरेट साइट है उसी तरफ से जाएं वही बस की स्पीड की बात की जाए तो इसके खिलाफ को इस्ट आक्शन जरूर लिया जा है हमारी आप लोगों को से अपील यही रहेगी वीडियो को शेयर जरूर कीजेगा कुछ और लोग भी आपर मारे सथ मौजूद हैं जी सर क्या कुछ कहना चाहें पहले ही यह लगावा वह खड़े टेंकर में लगाए उसके बाद पहले उसने खड़े टेंकर पर जो है डख करने से बाइक आ रही थी और क्योंकि बस की स्पीड काफी जादा तेज थी तो उसमें जो बाइक सवार जो थे उनको काफी जादा चोटे जरूर आई है एक की कंडिशन सीरियस बताई जा रही है वही दूसरे की हाला कि जैसा कि लोगों ने बताया कि वो शाया ठीक है हमार की खबर आपको मेरी सायोगी नीरा माता बताई तो जैसा कि मेरी सायोगी ने दिखाया किस तरीके से इस समय मोझूद है करनाल के नेशनल हाइवे पर आप देख सकते हैं लाइव तस्वीरों में काफी जादा बड़ा हाँचा यहां पर होते वे नजर आया है का नीमत है कि दोनों जो बाइक सवार थे उनकी जान बच चुकी है लेकिन काफी ज़़ादा बोचोल हो चुकी है एक बर आपको लाजित समय में दिखाना बी चाएंगे किस तरीके से बाइक जो है पूरे जो है डेमेज हो चुकी है दोनो लोग जो हैУनको होस्पिटल ले जाया गया है क काफी जादा चोटिल वो लोग हुए है तो हमारी अब सभी से अपीले इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें ताकि सभी लोगों तो कि मैसेज जरूर पहुंच सके कि सेफटी रूल्स का जो है एक पर ध्यान जरूर रखे अपने आप में ही काफी जादा बड़ा पूर यह है कुछ लोगों से भी एक पर हम बातचित करने की कोशिश करेंगे जो लोग यहां पर मोगे पर मुझूद थे एक पर उनसे पूछेंगे कि वो क्या कुछ कहना चाहेंगे जी सब्साफ बताया जा रहा है कि बस वाले की गलती है इसमें और किसी की कोई गलती नही सभी ने यही बात बोली है जो भी हमने सुना है यहां से जिससे भी सभी ने साफ-साफ बोला के और स्पीड पर हमारी बस आ रही थी और जो साफ-साफ गलते हो बस वाले और फिर अपने आप में बाइक को इतनी तेज तरीके से टक्रमारी कि दोनों जो बाइक चालक थे उनको काफी जादा चोटे आई हैं अपने आप में ही काफी जादा भीयानक एक्सिडेंट या होते होई नजर आये तो जादा से जादा इस ख़बर को शेर सरूर कीजेगा ता लिमिट का ध्यान नहीं रखा जाता अपने आप में ही बहुत गलत तरीके से ड्राइव करते हैं एक बर मौके से जो है ड्राइवर भाग चुके हैं यापर मौजूद नहीं है तक्कर मार के यह से जा चुके और सभी बस चालकों ने भी यही बताया किस तरीके से ड्राइव कि विभूतिया मेरे साथ है उन से चाहना चाहूंगी जी विभूति क्या कुछ क्याना चाहेंगे रोड एक्सिडेंट्स काफी जादा बढ़ते हो इन अजर आ रहे हैं तो यह जो रोड एक्सिडेंट्स विवान की ऑपोजट साइड हुए जहां पर एक बस ने बाइक को अज़र भी नहीं आता शायद इतनी उपर से उनको बहुत लिमिट में अपनी स्पीड रखनी चाहिए और इसके लिए कुछ ऐसी चीजें करनी चाहिए कि जो बस ड्राइवर्स हैं अपनी स्पीड लिमिट में ही चाहिए तो जैसा कि बस में बैठी सवारियों ने भी बताय किस तरीके से जो बस ड्राइवर्स है चाहिए हर्याना रोडवेज हो प्राइवेट रोडवेज हो बागी वेहिकल्स को नजर अंदास किया जाता है और स्पीड लिमिट का ध्यान नहीं रखा जाता और उसी के कारण रोड एक्सिडेंस की तो संक्या है अपने आप में ही का आचित करने की कोशिश करेंगे जी सर क्या कुछ क्याना चाहिएंगे रोड एक्सिडेंट्स वैसे जनरली पूछ रोड एक्सिडेंस काफी जादा तो जैसा कि पहले भी लोगों ने में बताया किस तरीके से ड्राइवर किया पर काफी जादा गलती नजर आ रही है और वो म पर जादा खबर को शेर जरूर कीजे ताकि सब तक मैसेज पहुंच सके प्रशासन तक मैसेज पहुंच सके और जल से जल इसक्ट लिया जा सके तो यह तस्वीरेत समय आपने देखी हम आपको बताएं कि करणाल के जीडी रोड पर करणाल के नेस्चल हाईवे पर होटल विवान के सामने जो है कि अभी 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 दरदनाख सड़क हाथसा हुआ जहां पर एक तेज रफ्तार बस ने किस तरह से हम आपको बताएं कि ज भाग गया है और आप देख सकते हैं कि लौ लुहान हालत में उनको होस्पिटल में लेकर जाया गया है उनकी हालत काफी ज़्यादा गंबीर बनी हुई है सड़क पर खून ही खून बिखरा हुआ है हम आपको बताएं कि चाए रोड वेस के चालक हो चाए प्रैवेट रोड के बाद एक बाइक सवार दो बाइक सवारों को टक्कर मानने के बाद ड्राइवर ने ये कोशिश नहीं की कि दुन दोनों घायलों को उठाए उनको होस्पिटल पहुंचाया जाए बलकि मोके से वे भाग निकला तो सीधे तोर पर ही टेंडरन का केस है एक बड़ी से जाए प्राइवेट रोडवेस के चालक हो अमूमन इस तरह की बड़ी लापरवाई करते हैं और सड़क हासों को अंजाम देते हैं और किस तरह से दो लोगों को कुचलने के बाद वे मोके से यहां से बस छोड़ कर बाग निकला है लोगों में काफी जादा गुसा था जिस करनाल वेकिंग नियूज करनाल